नमस्कार मेरे पहरे देश्वासियों पूरा विश्व इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दौर से गुजर रहा है आमतोर पर कभी जब कोई प्राकुरतिक संकट आता है तो वो कुछ देशों या राज्यों तक ही सिमित रहता है लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाती को संकट में डाल दिया है जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था जब वितिय विश्व युद्ध हुआ था तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे जितने आज को रोना की इस बिमारी से हैं पिछले दो महने से हम निरंतर दुनिया भर से आ रहे कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं सुन रहे हैं इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरिकों ने कोरोना जैसी बैश्विक महामरी का डटकर मुकाबला किया है सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भरत्सक प्रयास भी किया है लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है ऐसा लग रहा है जैसे हम संकर से बचे हुए है ऐसा लगता है सब ठीक है वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिन्त हो जाने की ये सोच सही नहीं है इसलिए प्रत्तेग भरत्वासि का सजग रहना सतक रहना बहुत आवश्चक है साथियों आपसे मैंने जब भी जो भी मांगा है मुझे कभी भी देश्वासियों ने निराश नहीं किया है ये आपके आशिरवात की ताकत है कि हम सम्मिल करके अपने नर्धारित लक्षों के तरफ आगे बढ़ रहे हैं प्रयास सफल भी होते हैं आज मैं आप सभी देश्वासियों से एक सो तीस करोर देश्वासियों से आप सबसे कुछ मांगने आया मुझे आपके आने वाले कुछ सब्तह चाहिए आपका आने वाला कुछ समय चाहिए मेरे पैरे देश्वासियों अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाएं नहीं सुजा सका है और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़ने बहुत स्वाभाविक है दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाइरस और उसका प्रभाव ज्यादा देखा जा रहा है वहां अध्यान में एक और बात सामने आई है इन देशों में सुरूआती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है इन देशों में कोरोना से संक्रमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है भारत सरकार इस्थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए है हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनों ने आवशक निर्णे भी किये और अपने यहां के लोगों को ज्यादा से ज्यादा आइसोलेट करके स्थीती को संभाला है और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है भारत जैसे एक सो तीस करोड की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैतनेशिल देश है और हम जैसे देश पर कॉरोना का यह संकट सामाने बात नहीं है आज जब बड़े बड़े और विक्सित देशों में हम इस वैस्ट्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा यह मानना गलत है और इसलिए इस वैस्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुख बातों की आवश्यक्ता है पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज एक सो तीस करोड देशवासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैस्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने कर्तव्यका पालन करेंगे केंद्र सरकार राज्य सरकारों के दिशान निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संक्रमित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संक्रमित होने से बचाएंगे साथियों इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ ऐसी स्थिति में जब इस विमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना यह सबसे पहली आवश्यक्ता है इस बिमारी से बचने और खुद के स्वस्थ बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है वो है संयम और संयम का तरीका क्या है बीड से बचना घर से बाहर निकलने से बचना आजकल जिसे कि सोश्यल डिस्टंसिंग कहा जा रहा है कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में यह सोश्यल डिस्टंसिंग यह बहुती ज्यादा आवशक है और कारगर भी है हमारा संकल्प और संयम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक है आपको कुछ नहीं होगा आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे सरकोपर जाते रहेंगे और कोरोना से बचे रहेंगे मैं समझता हूं यह सोच सही नहीं है ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे इसलिए मेरा सभी देशवासियों से यह आग्रह है कि आने वाले कुछ सब्ताह तक जब बहुत जरूरी हो तभी अपने घर से बाहर निकलें जितना संभव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करें जो सरकारी सेवंगों में हैं अस्पताल से जुड़े हैं जनप्रतिनी दी हैं जो मिडिया कर्मी हैं इनकी सक्रियता तो आवशक है लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को खुद को बाकी भीड़वार से बाकी समारों से आइसोलेट कर लेना चाहिए मेरा एक और आग्रह है कि हमारे परिवार में जो भी सीनियर सिटीजन्स हो साट पैंसट वर्स की आयू के उपर के व्यक्ति हो वो आने वाले कुछ सब्ता तक गर से बाहर न निकलें कि मैं फिर से आग्रह करता हूं कि साट पैंसट से उपर की आयू वाले हमारे सभी परिवार के जन गर से बाहर न निकलें कि हो सकता है कि वर्तमान पीड़ी पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं मैं जो जब छोटा था उस समय हम अनुभव करते थे उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था शिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था बंद नाइट बंद रखी जाती थी लोग रात भर चौकी करते थे और युद्ध नहों तो भी साल में एक दो भार तो वहां के जो नगरपाली काई होती थी वह जागुरू को करके यह ब्लेक आउट का डिल रहा यह है जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू कि इस रभिवार कि याने कि दो दिन के बाद कि 22 मार्च को 22 मार्च रभिवार को सुबह 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देश्वास्यों को जनता कर्फ्यू का पानन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बहार न निकले न सडक पे जाएं न महले में या सोसाइटी में एकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हां जो आवशक सेवां से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा तो उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाए और हम देखने के लिए भी न जाएं सात्यों 22 मार्ज को हमारा यह प्रयास हमारे आत्मसंयम देश हित में करतेवय पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीक होगा 22 मार्ज को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे मैं डेश की सभी राजसरकारों से भी आगर करूंगा कि वह जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्प करें कि हमारे देश्ट में कई संगठन है एनसीचा एनसेश है कई उपा संगठन है सिबिल सुसाइटे है खेलकुद के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूँगा कि अभी से लेकर रविबार तक इस जंता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुंचाएं लोगों को जागरुक करें आप यह भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समझ में नागरिक को करने वाले काम कि जंता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं मेरे प्यारे देश्वास्यों यह जंता कर्फ्यू एक प्रकार से हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरह होगा यह कौराना जैसी वैश्विक महामारी के ख़राब लड़ाई के लिए भारत कितना तयार है यह देखने और परेखने का भी समय है आपके इन प्रयासों के बीच जंता कर्फ्यू के दिन 22 मार्च को रविवार को ही मैं आपसे एक और सहीयोग चाहता हूँ साथियों पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में शहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए हैं चाहिए डोक्टर हो नर्सीस हो हाउस्पिटल का स्टाफ हो सफाई करने वाले हमारे भाई बहन हो एरलाइनस के करमचारी हो सरकारी करमचारी हो पुलीस कर्मी हो मीडिया कर्मी हो रेल्वे बस आटो रिक्षा की सुविधा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो ये लोग अपनी परवा न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखें तो ये सेवाएं सामान्य नहीं कही जा सकते आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राष्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ति बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूं कि 22 मार्च रविवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और धन्यवाद कर अर्पित करने का तरीका भी देश के एक एक व्यक्ति को जोड सकता है रविवार को यहने जनता करिफ्यू के दिन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक एक रविवार को शाम को पांच बजे पांच मिनिट तक अ कि ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी क्रतग्यता व्यक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सेल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसासन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को 5 बजे साहरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुंचाए सेवा पर्मो धर्म के हमारे संस्कारों को मानने वाले ऐसे देश्वास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों संकट के इस सबय में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारी आवशक सेवाओं पर हमारे होस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी होस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे परामेडिकल स्टाप को इस महामारी के लिए प्रात्विक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देश्वास्यों से आगर ये भी है कि रूटिंग चै जाने की है हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए कि जितना बच सके बचना चाहिए कंगे आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाले डॉक्टर आपके फिमिल्यों ये आपने रिस्तेदारि में जो डॉक्टर हो उनसे फोन कर थी फोन पर ह भी उनसे आवशक सलाह ले ले अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवशक नहों ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आग्रह है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दें साथियों इस वैश्वीक महामारी का अर्थ ववस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महामारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए कि सरकार ने भारत सरकार के वित्त मत्री के नेतुने फाइनस मिनिस्टर के नेतुने इसके गठन का फैस्टा लिया है ये टास्पोर्स सारे स्टेक होलर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर्थ परिस्थिति का आकलन करते हुए निकड भविश में फैसले लेगी कि ये टास्पोर्स ये भी सुनिश्चित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाये जाएं उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर ये महामारी ने देश के मध्यमवर्ख नीम्नमध्यमवर्ख और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी ख्षति पहुँचाये दी है संकड के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आयवर्ख से भी आग्रह हैं कि अगर संबव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दपतर ना आपाएं आपके घर ना आपाएं ऐसे में उनका वेतन न काटे पूरी मानवियता के साथ संवेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखिएगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वास्यों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूं कि देश में दूद खाने पिने का सामान दवाईयां जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्यक चीजों की कमी ना हो कि इसके लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं कि यह सप्लाइ कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश्वासियों से याग्रह है कि जरूरी सामान संग्रह करने की होड न लगाएं आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान रुपसे ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग यह कता ही ठिक नहीं है उसको न करें कि साथियों कि पिछले दो महनों में एक सो तीस करोड भारतियों ने देश के हर नागरिक ने देश के सामने यह जो संकट आया है उस संकट को देश वासियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए समाज के लिए देश वासियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देश वासी अपने करतवयों का अपने दाइत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हां मैं मानता हूं कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईयां भी आती है आशंकाओं और अफ्वाओं का वातावरन भी प्यादा होता है कई बार एक नागरिक के तौर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी यह संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी स्थिति में सारे देश्वास्यों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने के भी आवश्यक्ता है साथ यो हमें अब भी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्राथ्विक्ता देनी है आज देश में केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है यह आवश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे पहरे देश्वासियों कुछ दिन में नवरात्री का पर्व आ रहा है यह शक्ति उपासना का पर्व है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़े इस संकल्प को ले करके आवश्चक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचेंगे देश भी बचाएं जग को भी बचाएं छा खिर एक बार हिं कि मैं आग्रह करूँ स Оп Cornell का द्देश्म आपका भी बहुत बहुत धनिवाद के नमस्कार मैं हूँ अमिताब बच्चन देखे हम सब मिलकर नावल करोना वाइरस या कोविड नाइंटीन को पहलने से रोख सकते हैं इसके लिए हमें बचाओ कि कुछ तरीके अपनाने होंगे खांसते या छीकते समय हमेशा अपने मूँ को रुमाल से या टिशू से ढखे इस्तमाल की हैवे टिशू को तुरंत ढखनदार कच्रे के डबे में डाल दे अपनी आख नाख और मूँ को हाथ से नच्छुए आप अपने हाथों को समय समय पर सावन और पानी से लगब 20 सेकंड तक दोए भीड बाहर वाली जगह पर जाने से बचे अगर आपको खांसी बुखार या सास लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखे ऐसे लक्षण देखने पर तुरंट तुरंट अपने डॉक्टर से सला ले अस्पताल में आप अपने मूँ पर मास्क या रुमाल ज़रूर रखे अधिक जानकारी के लिए स्वास्त एवं परिवार कल्यान मंत्राले की एक हल्पलाइन है 011-29-780-46 अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए